Bollywood इंडस्ट्री अपनी फिल्मों के जरिए हमेशा ही प्यार की एक नई परिभाषा सामने लेकर आती है, तो वहीं Bollywood सितारे भी अपने प्यार के जरिए कुछ ना कुछ ऐसा सिखा ही जाते हैं सभी लोगों को, अपने सभी फैंस को, कि वो प्यार करने के नए नए तरीके को समझने भी लगते हैं। कोई ये भी जानने लगता है कि प्यार में क्या जरूरी और क्या नहीं, और प्यार की ना कोई उम्र होती है और ना ही कोई रह जाती है इस प्यार में शर्तें। आज अपनी इस रिपोर्ट में हम आपको बताएंगे कि ऐसे Bollywood के कितने सितारे हैं जिन्होंने age डिफरेंस भी नहीं देखा, और उनकी बात करेंगे जो शादी में वाइफ बड़ी और पति छोटा है। तो चलिए इस रिपोर्ट की शुरुआत करते हैं और मैं हूं आपकी होस्ट विनी गुलाटी। और अपनी इस लिस्ट में सबसे पहले मैं बात करना चाहूंगी यंग कपल priyanka chopra और निक जोनस की, जो साल 2018 के दिसंबर के महीने में एक दूसरे से शादी कर कर सुर्खियों में आ गए थे, क्योंकि इन दोनों के बीच उम्र में काफी ज्यादा फासला था, पूरे 10 साल का। और इसी वजह से ये कहा जा रहा था कि रिश्ता ज्यादा वक्त तक नहीं टिकेगा, और कहा यह जा रहा था कि इन दोनों के बीच age डिफरेंस जो ये है उस वजह से अंडरस्टैंडिंग भी काफी ज्यादा कम हो सकती है। मगर अभी तक तो ऐसा कुछ भी नजर नहीं आया है। ये दोनों तो हर किसी को मेजर कपल गोल्स देते हैं और इसी के साथ ये दोनों ये भी सिखाते हैं कि एक दूसरे से प्यार की कभी कोई शर्तें नहीं रखी जाती, और age डिफरेंस होने के बावजूद भी कभी भी र्यूमर्स जो इतने आए हैं, जो इतनी सुर्खियां आई हैं दोनों को लेकर, इस बारे में कभी इन दोनों ने कोई परवाह नहीं की है। अब बात करते हैं इस लिस्ट में पुराने कपल की, जो कि है अर्चना पूरन सिंह, जो कि अपनी हंसी से काफी ज्यादा मशहूर है। तो वहीं आते हैं उनके पति परमीत सेठी, जो कि एक फिल्म एक्टर हैं, डायरेक्टर हैं और राइटर हैं। लेकिन अर्चना पूरन सिंह के साथ जो उनका रिश्ता है वो काफी ज्यादा फनी सा रिश्ता है। इन दोनों के बीच हस्बैंड वाइफ की केमिस्ट्री कम है, दोस्ती की ज्यादा है। ये दोनों एक दूसरे के साथ भले ही कम नजर आते हो, मगर जब भी अलग अलग भी दिखाई देते हैं तो वही एक दूसरे की बातें करते हुए सामने भी आ जाते हैं। मगर इसी के साथ इन दोनों के साथ ही सभी दर्शक, सभी सेलेब्स मजाक भी किया करते हैं कि परमीत age में कितने छोटे हैं अर्चना पूरन सिंह से, और अर्चना पूरन सिंह पूरी तरह से हुक्म चलाती है अपने पति परमीत पर। भले ही इस तरह की बातें जरूर की जाती हो और ये दोनों इस पर ठराके लगाते हुए हंसते हो, मगर ऐसा है भी और ऐसा नहीं भी, क्योंकि इस हंसी के बीच इन दोनों के बीच एक दूसरे के लिए बेहद प्यार है। बता दें कि इनकी age में 7 साल का फर्क है। और अब इस लिस्ट में बात करेंगे 3 साल के गैप के साथ शिल्पा राज और बिपाशा करण की। सबसे पहले बताते हैं शिल्पा और राज कुंद्रा के बारे में। इन दोनों की शादी हुई थी साल 2009 में और इनका एक बेटा भी है। इन दोनों की जब शादी हुई थी तो काफी ज्यादा कंट्रोवर्सी उठ गई थी कि भाई शिल्पा एक तो अपनी उम्र से छोटे लड़के के साथ शादी कर रही है और वो भी उस शख्स के साथ जो पहले से ही शादीशुदा है, और उनकी शादी को तोड़ते हुए शिल्पा अपना घर बसा रही है।
वेल, जितनी भी बातें क्यों ना उठती हो, र्यूमर्स कितने भी सामने क्यों ना आते हो, इनके रिश्ते को लेकर कंट्रोवर्सी क्यों ना बन जाती हो, मगर जब भी इन दोनों को एक साथ देखा गया है तो ऐसा बिल्कुल नहीं लगा कि इन दोनों की जिंदगी में कभी कोई परेशानी हो या फिर अपनी जिंदगी में आई खुशियों की वजह से किसी और को ये परेशानी दे रहे हो। ये दोनों एक दूसरे के साथ काफी ज्यादा खुश नजर आते हैं और जब भी ये आते हैं पब्लिकली सामने तो इन दोनों के बीच खुशी साफ दिखाई जरूर देती है। और हाल ही में इनके बेटे विवान का बर्थडे भी था, जहां इन्होंने ग्रैंड पार्टी रखी थी हर साल की तरह, और यहां पर पब्लिक अपीयरेंस देते हुए पपराजी के सामने फोटोज खिंचवाते हुए ये दोनों साफ खुशी खुशी दिखाई दिए थे। और अब बिपाशा करण की बात की जाए तो भाई ये तो कंट्रोवर्सी से भरा कपल है, खास तौर पर बिपाशा के 3 साल छोटे पति करण सिंह ग्रोवर, क्योंकि बिपाशा के साथ उनकी जो ये शादी हुई है वो तीसरी शादी है। उससे पहले वो 2 शादी कर चुके हैं और दोनों ही शादी उनकी 2 या 3 साल से ज्यादा टिक नहीं पाई। उसके पीछे का कारण कभी कोई नहीं जानता। करण सिंह ग्रोवर अपनी टीवी इंडस्ट्री में आगे बढ़ रहे थे, मगर उन्होंने रुख कर लिया था Bollywood इंडस्ट्री का, और जब उन्होंने ये रुख किया उससे पहले ही उनका रिश्ता टूट गया टीवी इंडस्ट्री की सबसे पॉपुलर एक्ट्रेस जेनिफर विंगेट के साथ। दरअसल खबर ये थी कि जब फिल्म अलोन की ये दोनों शूटिंग कर रहे थे तो उस वक्त ये दोनों आ गए थे रिलेशनशिप में, और फिल्म की शूटिंग खत्म होते होते ये दोनों एक दूसरे के लिए काफी ज्यादा सीरियस भी हो गए थे। और खबरें ये आने लगी सामने कि ये शादी भी कर लेंगे, लेकिन सभी को लगा कि भाई ये खबर तो गलत होगी, क्योंकि करण सिंह ग्रोवर के भी लव अफेयर काफी रहे हैं और 2 बार वो शादी भी कर चुके हैं, तो ऐसे में वो तीसरी शादी करेंगे या नहीं करेंगे ये भी बात आ रही थी। तो वही बिपाशा बासु भी काफी लव रिलेशन में रह चुकी है जो सक्सेसफुल नहीं हो पाए, मगर सभी को गलत साबित करते हुए इन दोनों ने एक दूसरे से शादी कर ली। साल 2016 में इन दोनों ने शादी की थी और उसके बाद से ये दोनों एक दूसरे के साथ ज्यादा से ज्यादा वक्त बिताते हैं और कहा यह जाता है कि शादी करने के बाद तो भाई इन दोनों के ही करियर ठप पड़ चुके हैं। बिपाशा कोई भी खास फिल्म नहीं कर रही तो वहीं करण सिंह ग्रोवर को कोई खास काम मिल नहीं पा रहा। मगर हाँ, इसी के साथ आपको एक करंट खबर भी देना चाहेंगे कि करण सिंह ग्रोवर को स्टार प्लस के सीरियल कसौटी जिंदगी 2 में दिया जा रहा था मिस्टर बजाज का रोल, और उसके लिए वो लगभग कंफर्म हो चुके थे, मगर एंड मोमेंट पे आते आते करण सिंह ग्रोवर ने इस काम के लिए भी इनकार कर दिया है। तो ऐसे में कहा यह जा रहा है कि एक दूसरे के साथ ज्यादा वक्त बिताने की वजह से ये दोनों काम को थोड़ा सा निग्लेक्ट कर रहे हैं। अब इस लिस्ट में आगे आते हैं और बात करते हैं नेक्स्ट जोड़ी की, सोहा अली खान और कुणाल खेमू। इन दोनों की age डिफरेंस पे अगर बात की जाए तो वो पूरे 5 साल का है। इन दोनों ने बहुत सालों तक एक दूसरे को डेट किया था, लगभग 5 या 6 साल, और उसके बाद इन दोनों ने शादी करने का फैसला लिया था और उनका परिवार इस शादी से बेहद ही खुश था। इनकी जिंदगी में एक नन्हा मेहमान भी आ चुका है और वो है छोटी सी परी, जिसका नाम इन्होंने अनाया रखा है और वो बेहद ही क्यूट है।
अब इस लिस्ट में बात करेंगे नेक्स्ट जोड़ी की, जो कि आती है नेहा धूपिया और अंगद बेदी की। अंगद बेदी नेहा धूपिया की जब शादी हुई थी तो उस वक्त ये र्यूमर सामने आए थे कि भाई रातों रात इन दोनों ने शादी क्यों कर ली है, और कहा यह जा रहा था कि इसके पीछे की वजह है नेहा धूपिया की प्रेगनेंसी, जिसे वो लगातार काफी वक्त तक छुपाती रही, मगर उनका बेबी बम्प छुप नहीं पाया किसी से भी। और पता ये साफ चल गया कि शादी से पहले ही नेहा धूपिया प्रेग्नेंट है। इन दोनों की age में 2 साल का फर्क है और इसके बावजूद भी ये दोनों अपने इस रिश्ते में काफी ज्यादा खुश हैं और काम करते हुए लगातार सामने भी आ रहे हैं। अब इस लिस्ट में आखिरी नंबर पर आते हैं सभी के फेवरेट कपल अनुष्का शर्मा और विराट कोहली, जिनकी age में सिर्फ 1 साल का फर्क है। दोनों ही अपनी love लाइफ को काफी ज्यादा देख चुके हैं, यानी कि काफी ज्यादा love रिलेशनशिप में रह चुके हैं। इन the end इन दोनों को ये समझ आ गया कि भाई विराट ये जान गए कि अनुष्का उनके लिए बेस्ट है और अनुष्का ये जान गई कि विराट उनके लिए बेस्ट है, और इन दोनों ने एक दूसरे से शादी कर ली और एक दूसरे के साथ बेहद ही खुश नजर आते हैं और किसी को कपल गोल्स ये हमेशा दे ही जाते हैं। तो इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हुए आपको ये बताना चाहेंगे कि हम ऐसी खबरें आप सभी के सामने और भी लेकर आते रहेंगे और आप हमारे इस चैनल के साथ जुड़े रहिए ऐसी ही चटपटी खबरों को जानने के लिए, और इसी के साथ इस रिपोर्ट को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।